नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, हमारे लोकली बने Tejas Fighter Jet को बहुत ही बड़ी सफलता मिली है और इसका लंबे समय से इंतजार भी था। स्पेशली दोस्तों, इसके वेपन सिस्टम को लेके हम बात करने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Tejas Fighter Jet के air to air weapon system के अंदर अब Python 5 air to air missile भी ऐड हो गई है, जो कि एक 5th Gen की मिसाइल है। और दोस्तों, इसका लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था, क्योंकि आपको बता दें कि इससे पहले इस मिसाइल के साथ में जब Tejas Fighter Jet के टेस्ट हुए थे तो इसके सेपरेशन के अंदर प्रॉब्लम आ रही थी और बहुत ज़्यादा आवाज़ भी बताई जा रही थी कि आ रही है। तो ऐसे में दोस्तों, इसे बनाने वाली कंपनी को भी बोला गया था कि इसके हार्डवेयर के अंदर चेंजेस किए जाएँ और काफ़ी समय से इंतजार भी किया जा रहा था। हालांकि हम इसका खुलासा नहीं कर सकते कि इसके अंदर क्या चेंजेस किए गए हैं और क्या कुछ चीज़ें सुधारी गई हैं, लेकिन बात यह है कि इसे Test-Fire किया गया और इसने सफलतापूर्वक अपने टारगेट को हिट किया है। और सूत्रों के हिसाब से गोवा के अंदर इसकी टेस्ट फायरिंग की गई है और साथ ही इसके कई ट्रायल्स किए गए हैं इसकी परफॉर्मेंस को वैलिडेट करने के लिए, और इन्हें वैलिडेट करने के लिए सिनेरियो भी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम रखा गया था। और दोस्तों, Python 5 मिसाइल की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये बियॉन्ड विजुअल रेंज के अलावा वेरी शॉर्ट रेंज के अंदर भी टारगेट को हिट करने की क्षमता रखती है। साथ ही इसकी टारगेट को हिट करने की प्रोबेबिलिटी भी बहुत ज़्यादा होती है और टारगेट के द्वारा काउंटर मेजर करने पर यह उसके प्रति रेजिस्टेंस भी शो कर सकती है और साथ ही बहुत ज़्यादा मैनूवर भी कर सकती है टारगेट के नज़दीक जाने के बाद, और इसके अलावा ये काउंटर मेजर भी डिप्लॉय कर सकती है। और ये missile 5th Gen imaging seeker के साथ में आती है और एक फुल स्फीयर लॉन्च कैपेबिलिटी रखती है। इसके अंदर लॉक ऑन आफ्टर लॉन्च की कैपेबिलिटी भी होती है, यानी कि टारगेट को लॉक किया जा सकता है और उसके बाद छोड़ने के बाद ये अपना काम कर देती है। और इसके अलावा टारगेट को एक्विजिशन करने की भी इसकी कैपेबिलिटी बहुत ही बढ़िया है। और दोस्तों, इस मिसाइल को राफेल इसराइली कंपनी ने बनाया है और इसके द्वारा बनाई गई एक और मिसाइल भी हमने तेजस के साथ में इंटीग्रेट कर रखी है, जिसका नाम Derby beyond visual range missile है, और इसके भी दोबारा से टेस्ट किए गए थे ताकि इसकी भी क्षमता को वैलिडेट किया जा सके। और दोस्तों, इन दोनों मिसाइल के जो भी टेस्ट हुए हैं वे सारे ऑब्जेक्टिव को पूरे करते दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि डर्बी मिसाइल ने भी डायरेक्ट हिट की अपने टारगेट को और जो टारगेट मैनूवर भी कर रहा था, यानी अपनी दिशा भी बदल रहा था, और Python मिसाइल ने भी 100% सफलता के साथ में टारगेट को हिट किया। और दोस्तों, इन मिसाइल्स के टेस्ट से पहले इन्हें कैरिज फ्लाइट टेस्ट से भी गुजारा गया था, ताकि दोस्तों ये नई मिसाइल को जब Tejas Fighter Jet के साथ में इंटीग्रेट किया गया था तो ये देखा गया कि इसका सही से इंटीग्रेशन हो गया है एयरक्राफ्ट के सिस्टम के साथ में, जैसे कि avionics, fire control, radar, missile weapon delivery system और फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम। और ये सारे सफल टेस्ट बताते हैं कि ये मिसाइल पूरी तरह से Tejas Fighter Jet के सिस्टम्स के साथ में इंटीग्रेट हो चुकी है। और साथ ही जहां इसके पहले इसके सेपरेशन के अंदर प्रॉब्लम आ रही थी तो वो टेस्ट भी इसके करके देखे गए थे और उसके अंदर भी ये सफल रही थी। दोस्तों, इस मिसाइल को हमारे Tejas Fighter Jet के साथ में इंटीग्रेट करने का श्रेय जाता है हमारे वैज्ञानिकों को जो डीआरडीओ, एडीए और इनकी लैब से जुड़े हैं। तो इसीलिए डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने भी इन सभी को बधाई दी है और साथ ही डीआरडीओ के chairman doctor G Satish Reddy ने भी सभी को बधाई दी है। तो ऐसे में दोस्तों ये बहुत ही प्राउड का विषय है क्योंकि लंबे समय से इस मिसाइल का इंतजार हो रहा था और आज ये पूरा हो गया। धन्यवाद, जय हिंद।